मोदी सरकार ने केंद्रीय कर्मचारियों के लिए unified pension scheme का बड़ा ऐलान कर दिया है। मोदी कैबिनेट ने UPS यानी कि unified pension scheme को मंजूरी दे दी है। एक अप्रैल 2025 से unified pension scheme लागू होगी। रिटायर्ड कर्मचारियों को भी UPS का फायदा मिलेगा। 25 साल तक काम करने वालों को पूरी पेंशन दी जाएगी। खास बात यह है कि जो लोग 2004 से मार्च 2025 तक रिटायर हुए हैं उन्हें भी इस पेंशन स्कीम का लाभ मिलेगा। साथ ही उन्हें ब्याज के साथ एरियर भी मिलेगा। केंद्र सरकार ने कर्मचारियों के लिए UPS का ऐलान कर दिया है।
आज unified pension scheme अप्रूव हुई है। ये स्कीम केंद्र सरकार के करीब 23 लाख कर्मचारी, करीब 23 लाख एम्प्लॉयज हैं, उनको इसका बेनिफिट मिलेगा। ऑप्शन रहेगा, कोई अगर एनपीएस में रहना चाहे तो एनपीएस में रह सकता है, UPS में ऑप्ट करना चाहे which is naturally a very attractive scheme, तो उसमें ऑप्ट कर सकता है। प्लस राज्य सरकारें अगर इसी फ्रेमवर्क को, इसी आर्किटेक्चर को यूज करना चाहे तो राज्य सरकारें भी इस आर्किटेक्चर को यूज कर सकती है। अगर राज्य सरकार के कर्मचारी भी इसमें शामिल होते हैं तो करीब 90 लाख के आसपास टोटल कर्मचारी इसका बेनिफिट मिलेगा।
केंद्र सरकार ने कर्मचारियों के लिए UPS का ऐलान कर दिया है। अब आपको बताते हैं कि एनपीएस से कैसे अलग है unified pension scheme. Old pension scheme की तुलना करना कितना सही है इसके साथ, और आसान भाषा में समझिए कि unified pension scheme क्या है।
हाँ, पहले ओपीएस, फिर एनपीएस और अब ये UPS यानी unified pension scheme. अब आप सोच रहे होंगे कि आखिर ये unified pension scheme जिसको सरकार ने मंजूरी दी है वो एनपीएस से कैसे अलग है और क्या सरकार old pension scheme की तरफ जा रही है। तो इसकी सफाई मैं आपको दे दूं कि सरकार ने जिस unified pension scheme को मंजूरी दी है उसकी सबसे बड़ी खासियत यह है कि इसके तहत 50% आपकी बेसिक सैलरी का पेंशन मिलेगा, इस बात की गारंटी सरकार आपको दे रही है। अब ये 50% जो है इसका कैलकुलेशन कैसे होगा? तो आपने रिटायर होने से पहले 12 महीने की जो आपकी बेसिक सैलरी रही है उसका मंथली एवरेज बेसिक सैलरी निकाला जाएगा, यानी औसत निकाला जाएगा, और फिर जो औसत बैठेगा उसका 50% कम से कम आपको पेंशन मिले, इस बात की गारंटी unified pension scheme के तहत कर दी गई है। लेकिन इसमें एक शर्त है कम से कम आपकी नौकरी की अवधि 25 साल होनी चाहिए। अब आप पूछें कि 25 साल से कम है तो क्या होगा? तो अगर 25 साल से कम है तो उसी अनुपात में आपका पेंशन कम हो जाएगा। लेकिन सरकार ने इस बात का खास ख्याल रखा है कि 10 साल तक किसी ने नौकरी कर ली है तो कम से कम दस हजार रुपए मंथली पेंशन मिलता रहे, यह सुनिश्चित कर दिया गया है यूनिफाइड पेंशन स्कीम के तहत। इसमें एक खास बात यह है कि अगर आप ये सोच रहे हो कि सरकार क्या ओल्ड पेंशन स्कीम को अपना रही है, तो ऐसा नहीं है। ओल्ड पेंशन स्कीम से इस यूनिफाइड पेंशन स्कीम की तुलना ना करें, क्योंकि ओल्ड पेंशन स्कीम के तहत पूरा कंट्रीब्यूशन सरकार दे रही थी। एनपीएस के तहत सरकार और एम्प्लॉय दोनों कंट्रीब्यूशन दे रहा था। अभी यूनिफाइड पेंशन स्कीम के तहत क्या है, सरकार ने अपना कंट्रीब्यूशन बढ़ा दिया है, लेकिन एम्प्लॉय का कंट्रीब्यूशन नहीं बढ़ा है। एम्प्लॉय का कंट्रीब्यूशन जो 10% होता था, हम आप जो कंट्रीब्यूट 10% सरकारी नौकरी वाले कर रहे थे वो 10% ही कंट्रीब्यूट करेंगे, लेकिन सरकार जो है अब साढ़े अट्ठारह परसेंट का कंट्रीब्यूशन देगी। तो ये यूनिफाइड पेंशन स्कीम की खासियत है। और दूसरी बात यह है कि यूनिफाइड पेंशन स्कीम में जो साढ़े अट्ठारह परसेंट का कंट्रीब्यूशन सरकार दे रही है, इसकी समीक्षा हर तीन साल पर की जाएगी। और समीक्षा करके ये देखा जाएगा कि क्या ये साढ़े अट्ठारह परसेंट जो है इसको बढ़ाने की जरूरत है क्या, घटाने पर तो सरकार विचार नहीं करेगी। लेकिन इस समीक्षा के दौरान किसी भी सूरत में एम्प्लॉय का कंट्रीब्यूशन यानी कर्मचारी के कंट्रीब्यूशन बढ़ाने में विचार नहीं किया जाएगा या फिर कहें उसमें कोई छेड़छाड़ नहीं किया जाएगा। अब ये जो यूनिफाइड पेंशन स्कीम यानी यूपीएस है, ये अगले कारोबारी साल से लागू हो रही है, यानी 1 अप्रैल 2025 से। अब आप पूछेंगे कि जिन लोगों ने एनपीएस को चुन लिया है, नौकरी कर रहे हैं, उनका क्या? तो उनके लिए सरकार ने राहत दी है, आप बिल्कुल ठगा हुआ महसूस ना करें। अगर आप नौकरी कर रहे हैं, एनपीएस को चुन लिए हैं, तो आप चाहें तो यूनाइटेड पेंशन स्कीम, माफी चाहूंगा, यूनिफाइड पेंशन स्कीम यानी यूपीएस को आप यहां पे अपना सकते हैं। अब यूपीएस को अपनाने की कोई समय सीमा नहीं है। सरकार का मानना है कि 90% से ज़्यादा लोगों के लिए यूपीएस फायदेमंद है, तो आप भी अपना तुलना कर लीजिए और चाहें तो जब चाहें आप यूपीएस में आ सकते हैं। अब एक सवाल ये उठता है कि जिन लोगों ने 2004 के बाद रिटायरमेंट लिया है एनपीएस के तहत, वो तो बिल्कुल ठगा महसूस कर रहे हो कि हमने तो, हम तो रिटायर भी हो गए, एनपीएस ले लिया था, अब क्या करें? तो वहां भी सरकार ने एक बड़ी राहत दी है और ये कहा है कि 2004 के बाद एनपीएस के तहत जो लोग रिटायर किए हैं वो अगर चाहते हैं तो यूनिफाइड पेंशन स्कीम के तहत आ सकते हैं। ऐसी सूरत में उनको एरियर का भुगतान किया जाएगा। जो एरियर बनेगा उस पर सरकार ब्याज भी देगी। जो पीपीएफ यानी पब्लिक प्रोविडेंट फंड का जो ब्याज है वो ब्याज यहाँ पे दिया जाएगा। तो ये सारी बातें हैं यूनिफाइड पेंशन स्कीम के तहत। इसमें एक और बात है, फैमिली पेंशन। अगर किसी पेंशन धारक की मृत्यु हो जाती है, उस पर डिपेंडेंट रहते हैं, तो परिवार को फैमिली पेंशन दी जाएगी। वो फैमिली पेंशन अंतिम पेंशन जो पेंशन धारक ने लिया होगा उसका 60% के बराबर का दिया जाएगा। एक और है कि जो लोग सुपर एनुएट हो जाते हैं, तो सुपर एनुएट हो जाते हैं या फिर वैसी सूरत में सरकार क्या कर रही है कि आपको जो है सो ग्रेचुटी पे कोई फर्क नहीं पड़ेगा, लमसम आपको अमाउंट दिया जाएगा। वो लमसम अमाउंट जो है सो वो आपके सैलरी का, एक महीने की सैलरी का दसवां हिस्सा होगा और इसमें भी आपको किसी भी तरह का पेंशन पे, एश्योर्ड रिटर्न पे कोई असर नहीं पड़ेगा अगर आप वीआरएस ले रहे हैं तो। तो यहाँ ही बता दूं, वीआरएस ले रहे हैं तो अगर 60 साल की उम्र से पहले वीआरएस ले लिए तो पेंशन आपको 60 साल की उम्र में ही चालू होगा, लेकिन बाकी की सुविधाएं आपको यहाँ पे मिलती रहेंगी। और एक और बात, इसमें इन्फ्लेशन इंडेक्सेशन भी शामिल किया गया है। महंगाई जिस तरीके से बढ़ेगी, जैसे डीए मिलता है मौजूदा कर्मचारियों के लिए, वैसे वहाँ पे आपको डियरनेस रिलीफ यानी डीआर की सुविधा यहाँ पर की गई है। इस पूरी व्यवस्था के तहत जो है सो सरकार का मानना है कि एरियर के तौर पर करीब 800 करोड़ रुपए जाएगा और पहले साल में करीब 6,250 करोड़ रुपए जाएगा लागू होने के पहले साल में, और हर साल ये रकम बदलती रहेगी। लेकिन बिल्कुल अभी यूनिफाइड पेंशन स्कीम अगर आपने एनपीएस चुन लिया है तब भी आप ले सकते हैं, एनपीएस के तहत रिटायर किए हैं तब भी आप ये ले सकते हैं, और 1 अप्रैल 2025 से ये यूनिफाइड पेंशन स्कीम सरकार लागू करने जा रही है। लेकिन इसको कतई भी ओल्ड पेंशन स्कीम से तुलना करने की कोशिश ना करें, क्योंकि दोनों शर्तें अलग-अलग हैं। एनपीएस से जरूर आप इसकी तुलना कर सकते हैं। तो एनपीएस के मुकाबले मुझे लगता है कि जाहिर तौर पर यूनिफाइड पेंशन स्कीम कई मायनों में काफ़ी ज़्यादा बेहतर है।